नमस्कार, हमारे चैनल पारंपरिक ज्ञान में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, हम आपके लिए एक दिव्य औषधि के रूप में Harsingar यानी Parijat, जो एक Parijat पुष्प देने वाला एक पौधा होता है। इनका कोई विशेष मोटाई लंबाई चौड़ाई नहीं होता, करीब ये बीस बारह से पंद्रह फीट की दूरी ऊंचाई वाला होता है। दोस्तों, हम <clears throat> इनको हमारे भारत देश में अलग-अलग भाषा से अलग-अलग नामों से इसको जानते हैं। इनको कहीं Harsingar, Parijat, शेफाली, शिउली और इनको वैज्ञानिक में वैज्ञानिक नाम इनका नेक्टम आर्बस्टिसिस है। दोस्तों, ये कैसे काम करता है और किस किस रोग पर काम करता है, हम आपको बता रहे हैं लाइन से। दोस्तों, इनके दस बारह पत्ते लेकर के इनके स्वरस निकाल लीजिए। इनको स्वरस निकालने के बाद बीस से पच्चीस एम एल की मात्रा में अगर खाली पेट सेवन करते हैं तो इसमें वात का रोग, नस का रोग, यूरिक एसिड का बढ़ जाना तथा शरीर में किसी अंग में अकड़न या जकड़ जाना या ऐंठना, ये समस्त प्रकार के वात रोगों पर काम करता है। दोस्तों, अगर इसी पत्ती को अगर लौंग के कुछ दो चार भाग, लौंग के दो चार नंग डाल करके और इसमें जायपत्री डाल करके अगर इसको कुटाई करके बीस से पच्चीस एम एल तक की मात्रा में सेवन करते हैं तो कफ रोग, ज्वर, खांसी तथा किसी प्रकार के पेट में कृमि या अन्य उपद्रवी उपद्रवी के कारण दर्द हो जाने पर भी यह काफ़ी असरकारक औषधि के रूप में काम करता है। दोस्तों, इसके पुष्प के बारे में कहें तो इसके पुष्प जैसे ही ठंड अधिक पड़ता है तो इसके पुष्प बहुत देर में गिरते हैं सुबह होने पर, और ठंड कम पड़ता है तो ये बहुत जल्दी इनके जो पुष्प है वो झड़ जाते हैं ज़मीन पर। ज़मीन में गिरा ही पुष्प लोग भगवान में चढ़ाते हैं, तो इनके पुष्प को अगर एकत्रित करके रख लेते हैं और इनके पुष्प के साथ जामुन गुठली दो ग्राम की मात्रा में, दो ग्राम आम गुठली और कुछ इनके एक दो ग्राम की मात्रा में इनके पुष्प को चूर्ण बनाकर अगर खाली पेट सेवन करते हैं तो शुगर के भयानक बढ़ जाने पर भी शुगर को कंट्रोल में करता है। ब्लड शुगर, यूरिन शुगर, दोनों प्रकार के शुगर पर ये बहुत अच्छा काम करता है। दोस्तों, अगर दर्द स्थान पे अगर जकड़न या किसी प्रकार का खून का जम जाना या नसों में खून का रुक जाना अगर हो तो इनके जड़ को उखाड़ करके आप कुछ मात्रा में सरसों और तिल के तेल को मिला करके इनके जड़ को आप उबाल लीजिए। उबालने के बाद इनके जड़ को छान लीजिए। छानने के बाद उस तेल से अगर मालिश करते हैं तो किसी भी दर्द, किसी भी स्थान में हो दर्द बहुत ही जल्दी ठीक होता है। चाहे वात का दर्द हो या किसी प्रकार के लाठी वाठी डंडा से लग जाने पर या गिर जाने पर कहीं चोट लगा हो तो भी ये आसानी से ठीक हो जाता है। दोस्तों, यह बुखार पर भी बहुत अच्छा असरकारक औषधि है। इसको अगर प्रतिदिन 20 एम एल पच्चीस एम एल की मात्रा में अगर लेते हैं तो एक हफ्ते में बुखार ठीक हो जाता है तथा वात साइटिका रोग पर इसको नियमित कम से कम दो से तीन महीना तक सेवन करना चाहिए, तब वात का रोग किसी प्रकार का भी हो वो आसानी से ठीक हो जाता है। यूरिक एसिड का बढ़ जाना ये भी आसानी से ठीक हो जाता है तथा शुगर के पेशेंटों को भी इसके जो दवा है, जो इनके पुष्प से बना हुआ दवा, उसको नियमित मात्रा में तीन माह तक खाली पेट सेवन करने से शुगर नॉर्मल की स्थिति में हो जाता है। दोस्तों, ये औषधि ज्ञान आपको कैसा लगा ये अपने कमेंट में ज़रूर बताएं। दोस्तों, अगर चैनल में पहली बार आप आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आगे शेयर भी कीजिए।